प्रवाद कर रही हूँ मेरे लिए बड़ी कुछ नसीबी की बात है कि मुझे इस अलाजीम शक्सियत सरस्यद हमद खा के तालिमी खिप्माद पर लगश आई करने का मौका लिला 17 अक्टूबर यानी यूमे सरस्यद आज की दिन आलिम पर मुस्रिफ यूनिवर्सिट की कोई सजया नहीं चाता बल्कि दुन्या के हर गोशे गोशे में हर उस गोशे गोशे में जहां कई भी सरस्यद बस्ते हैं यूमें सरस्यद उसी खुशियो मसरत के साथ मनाए जाता है मेरे अजीदों, रोज यवर से सर्दमीन हिंद पर बहुत से ऐसी शक्सियाद उपर कराई है जिनके हैसानों को परामोश करना मुश्कीली नहीं बलकि नामुम्किन है उन्हीं में से कद्रीम शक्सियद का नाम सरस्यद हमत खाए सरस्यद का जमाना आज से ठीक तो सब बरश पहले था 19 सदी के हिंदुस्तान में सरस्यद ने आखे खुली मुखल बादशाद अपने जवार पढ़ी बगताने सामराजियत पूरे उरूस पढ़ी इसके सामराजियत में सुरज दूपता रही था आजाद की लड़ाई का जड़ हो चुका था हाँ गर्चा आजाद की लड़ाई को 357 में परचाने सरकार दे कुचल लिया लेकिं फिर भी फिर भी इसमें एक सांस बाकी थी सरस्यद हमत खाँ इन तमाम जिज़ा को बहुत करीच से देख रहे थे उनके दिल में इंकलाब बना परहा था और इंकलाब किसी जड़ की सुरत में नहीं बर्के एक फिक्र थी एक खयाल था जो उनके कलम से फूर्ट का तालीमि दरफी इंसानियाद, भाईचारगी और सियाजी फिक्र की सुरत में परवाद चर रहा था मौज़िस सामाई, सरसे जड़ हमेद खां को मालम था हिंदुस्तानी समाज की दरफी, उसकी अवाम की दरफी सिर्क इल्म से हो सकती है और ऐसा इल्म जो हिंदुस्तानीय को मगर्ब के साथ खड़ा हने का शुरुद पैदा करे आजरी में पर 19 सथी में गांडीजी की तहड़ी का हिंसा और वही दूसरा तपका मुकमल आजादी हमारा हक है इसके लिए हिंदुस्तानीय से खून मांगा बहनों से उनके भाई, माउं से उनके लाल, और सुहाद जन्यों से इसकाद मांगा सहसे असमुहानी ने सनक्रा सुन्टीस में मकमल आजादी की करादा पेश की यह सारी पिकरे, सदर भी पकार यह सारी पिकरे अपने ज़िए के दुरुस्त थी लेकिन सथ से अहमद खान ने जहनी आजादी हासिद करने के लिए इन मकमनी तलवार बनाई मुक्तलित थारीरों के जड़िये हिंदुस्तान को तारीर की तरफ रादी किया और इनकी तहरीर में कौमें तर्द नुमाया था जिन्हें हिंदुस्तानी अवाम से बेहत मुहपत थी वो मुल्क के लोगों को तरफ ये खुशारी के मंजिल पर गांजन देहना चाहते थी इसलिए उन्होंने बड़ी दिल सोजी के साथ अपने तहरीरों के जड़िये कौम को इसकी इसलाफ की तरभी बताई और इसलिए रह्मद खाने अपने तहरीरों के साथ साथ अपने तकडिरों के जरिये कौम को इसलावां जबान वदब के इहम फितमाद अज़जां दिये इनकी फिक्री कोशिक की बदोलत नाजित ख्यालाज में तबदिली पैदा हुई बलके भारी, मोटिय और गहर ज़रूरी अलफाद के बोर से जबान आजार भी इन्होंने उर्टुपाही में जबान बना दिया और सदर की वखार, सरस्यद रह्मद खान ने उस वक्त अपने वजुद को वक्स कर दिया जब हमारे चारोर भटाएं, अंध्यरी भटाएं चाहएं भी थी जहाद और पसमान दिखी के समंदर, हत्राइब की निशांसे उपर बहच चले जा रहे थे अब मुसल्मान ऐसे पस्ती के तहाने वर बहुँच चुके थे यवाब से नमुम्किन थी यहीं, में अन्लह को मारी हालत इखाल पर्हें आया होना बहुत जरूरी है इसलिए उन्हों में हिंदुस्तानियों को मुसल्मानों को तारीम की तरह प्राइब किया मुक्तलिफ खिदमा तंचान लिए इसकूल और कॉलेजों को कायम किया सासिया धमक्खा ने 1769 में मुरदाबाद में एक फार्सी मदरस बनाया इस मदरसे में अंग्रेजी और फार्सी दोलों की तार्विंदी जाती थी सासिया धमक्खा ने मुसल्मानों की तरफ़ी के लिए 1773 में साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद डाली इस सोसाइटी में जदी दूलों के साथ साथ उन किताबों को जो यूरप से आजी है मुका उनकी में तर्जमा तरने का हित्मां किया लच्छा मुसल्मान अकर उस जबान नहीं जानते लिकिन फिल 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 उलूम उनकी तक अपनी मादर जबान में पहुंसके सासिया धमक्खा को 1770 में जब इंगर्तान जाने का मौका मिला तो यह इस तो यहाँ वो इस वैसले पर पहुंचे कि हिंदुस्तान में भी क्यामरिश के तर्सका एक तालीमिदार क्यान करेंगे और वहां का अपबार गार्डिन से मुतासिर होकर सरस्याथ एहमद खाने तालीमिदार सग्धा के इलावा मुसल्मानों के सिवाफ़ी जिन्दगी में इंकलाब पैदा देने के लिए इस तरह का अपार हिंदुस्तान में चाहिए करने का पैस लग्या और शारत लग्राप का इसी इरादे की तक्मील थी इस इरादी की तकमी जी तरसे उतु जुपान पर सरसे जहतार कर जिकर कर गए हुए मौलवी अफुलहब कहते हैं इसके जुपान उतु को पस्की से निपार कर अंदाज अदाया में साधी के साथ खुबर पहटा थी संधीता मजामिं का टोर डाला साथ साथ की बुनिया डाली जरी बुलू मुफनों के तर जुम्या देजी से करवाई कुछ किताब इपी और दूसरों से निपाई अब बाराज जारीता की अंदाज नहीं किया लाग तन्जी तर वाशन सहाथ को मर्तबा बढ़ाया कि साथ तेह्जिब अखला के दर ये उद्व अदम में इंकलाब पैडा किया साथ से खुबर खुबर मुसल्मान अबों चहाया तर बस्की से निकाल कर बुलन दियों तरफ इकिराब कर गामसें करने के लिए सिनाटरा 75 में मुहमट एर अंडलो और इंडर कोरिश की बन्याद दाली सासे धहमед खां हर रफ इंडुस्ताने को आगर पढ़ने की तरगीद देते थे इनके इनी ख्यालाद पर अल्लामाइक बहुआ का इशर साथि काता है तु शाही है पर्वाद है काम तेरा तु शाही है परवाद है काम तेरा तेरे सामने आसमा और भी है शुक्या